हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं miscellaneous exercise on chapter number 11 का क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं क्या है। Find the coordinates of the point where the line through these points cross the Y Z plane. हमें क्या करना है, ये एक लाइन की इक्वेशन बनानी है हमें यहां से जो वाई जेड प्लेन को क्रॉस करेगी और जहां से क्रॉस करेगी उसके कोऑर्डिनेट्स हमें फाइंड आउट करने हैं। तो कैसे करेंगे, सिंपल है, ध्यान, ध्यान से देखिए। सबसे पहले क्या करेंगे, हम equation of line find out करेंगे पासिंग थ्रू these points. ठीक है, तो यहां पे क्या लिखेंगे, equation of line pass through five comma one comma six and three comma four comma one. इन दोनों पॉइंट से पास होने वाली लाइन की इक्वेशन हमें लिखनी है। तो कैसे लिखेंगे, बिल्कुल सिंपल होती है। अगर दो पॉइंट्स हमें गिवन हो तो x minus x one upon में x two minus x one is equal to y minus y one upon में y two minus y one is equal to क्या होगी, z minus z one upon में z two minus z one. ये क्या है हमारे पास, x one y one z one, और ये क्या है हमारे पास, x two y two z two. Clear है। अब यहां पे देखते हैं क्या आएगा, x माइनस एक्स वन, तो x माइनस एक्स वन क्या बच्चों, five divided by x two minus x one मतलब three minus five is equal to y minus y one मतलब y minus one divided by four minus one is equal to z minus z one की वैल्यू क्या है सिक्स अपॉन में वन माइनस सिक्स, और इसको हम वैल्यू मान लेते हैं किसी कांस्टेंट के के इक्वल। लैम्डा मान लो, के मान लो, कुछ और मान लो, इनको कंपेयर करो यहां पे, तो x minus five divided by three minus five कितना हो गया, minus two is equal to k. Similarly यहां पे करेंगे y minus one divided by three is equal to k, और यहां पे z minus six divided by minus five equal to k. ठीक है, x y z की वैल्यू निकालते हैं यहाँ पे, तो x minus five is equal to क्या हो जाएगा, माइनस टू की k से मल्टीप्लाई करेंगे तो बच्चों माइनस का टू के, और x is equal to क्या हो जाएगा, माइनस का two k plus five. X coordinate आ गया। यहां पे देखते हैं y minus one is equal to three k और y is equal to क्या आ जाएगा, three k plus one. Similarly z minus six is equal to minus का फाइव के और z is equal to क्या आ जाएगा, माइनस का फाइव के प्लस सिक्स। इतना समझ में आ गया है या नहीं आ गया? अब मेन ऑब्जेक्टिव क्या है हमारा, अगर मुझे k की वैल्यू मिल जाए बच्चों, तो k की वैल्यू मिलते ही मैं x y z तीनों कोऑर्डिनेट्स फाइंड आउट कर सकता हूं अपने, जिससे ये लाइन हमारी पास होती होगी। अब यहां पे क्या कह रखा है, कौन से प्लेन से कह रखा है, वाई जेड प्लेन से। ध्यान से देखो, ये x हो गया, ये y हो गया, ये z हो गया। वाई जेड प्लेन ये वाला हो गया मेरा, ये वाला ऐसे, इससे पास होने वाली लाइन, इससे पास होने वाली लाइन यहां पे कोई पॉइंट होगा, मान लो ये प्लेन होगा, इसमें y और z coordinate होगा, x क्या होगा जीरो। तो यहां पे क्या लिखेंगे, in y z plane X is equal to क्या होगा, जीरो, तो यहां पे x is equal to zero put कर लेते हैं। Zero is equal to minus का टू के प्लस फाइव, फाइव इस तरफ आएगा minus five is equal to minus two k, minus से माइनस कैंसिल, तो k इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, टू नीचे जाएगा तो फाइव बाय टू आ गई ना k की वैल्यू। बस कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं हमें। अब कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे, ध्यान से देखो, यहां पे माइनस टू के प्लस फाइव था, k की वैल्यू पुट करेंगे इसमें तो क्या हो जाएगा यहाँ पे माइनस का two into five by two plus five, तो कितना आ गया यहाँ पे, टू से टू कैंसिल, माइनस फाइव और प्लस फाइव कितना आ गया, जीरो। एक्स कोऑर्डिनेट तो आ गया, वो तो जीरो भी आना था, हमें पता था। अब वाई और जेड की वैल्यू आएंगी हमारी, तो वाई कोऑर्डिनेट्स कैसे निकलेगा हमारा, थ्री के प्लस वन से, थ्री इंटू के की वैल्यू क्या है, five by two plus one, तो यहां पे क्या हो जाएगा, फाइव थ्री जा fifteen by two plus one, और ये क्या हो जाएगा, टू वन जा टू, फिफ्टीन और टू सेवनटीन बाई टू। एलसीएम लेके कर लेना इसका, कहीं कंफ्यूज हो जाओ कि सर कैसे आ गया। थर्ड कोऑर्डिनेट्स देखते हैं, जेड कोऑर्डिनेट कैसे आएगा, माइनस का five into five by two plus six, तो किसके इक्वल हो जाएगा, फाइव फाइव जा माइनस का ट्वेंटी फाइव बाई टू प्लस में सिक्स, तो कितना आ गया, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व में से और ट्वेंटी फाइव में से ट्वेल्व गया तो माइनस का थर्टीन बाई टू आ जाएगा। ये आगे कोऑर्डिनेट्स जीरो, सेवनटीन बाई टू और माइनस थर्टीन बाई टू, इन पॉइंट से पास होगा वो। समझ में आ गई बात, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं थी। पहले हमें क्या करना है, इन दोनों पॉइंट से पास होने वाली इक्वेशन बनानी है। इसके कोऑर्डिनेट्स आ गए हमारे पास एक्स वाई जेड, और साथ में हमें वाई जेड प्लेन से पास होना है, तो एक्स की वैल्यू जीरो पुट करके के की वैल्यू निकाल लेंगे और के की वैल्यू इन तीनों में पुट कर लेंगे। क्लियर क्वेश्चन, कोई भी दिक्कत लगे आप मुझसे जरूर पूछें, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। Thank you students for watching your channel Nexa classes.